रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। बेगमगंज के ग्राम तुलसीपार में अज्ञात कारणों से मकान में लगी आग, पूरा घर जलकर हुआ खाक। ग्राम तुलसीपार में अज्ञात कारणों से एक मकान में लगी आग इतनी तेजी से फैली कि पूरे घर को चपेट में ले लिया। जब तलक बेगमगंज से नगर पालिका की दमकल आग बुझाने पहुंचती, तब तलक उसके घर गृहस्थी के सामान को खाक कर दिया। आग से करीब डेढ़ लाख रुपए से ऊपर का नुकसान होना बताया जा रहा है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ग्राम तुलसीपार निवासी मनमोहन पिता राम सिंह कुशवाहा का परिवार भोजन करने के बाद घर के दूसरे कमरे में बैठे हुए थे। थोड़ी देर बाद घर के पिछले हिस्से में आग की लपटें उठते देख चीख पुकार मच गई। आग बुझाने दौड़े, लेकिन आग इतनी तेज थी बुझाने की जगह बढ़ती गई। तत्काल हंड्रेड डायल को सूचना किया गया। हंड्रेड डायल दमकल मौके पर पहुंची। तब तक पूरा नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। उज्जैन कलेक्टर ने लगाई चौपाल, किसानों की सुनी समस्याएं। किसानों की समस्या का निराकरण करने आज उज्जैन कलेक्टर नागदा तहसील के ग्राम हतई पालकी के बेरछा पहुंचे, जहां कलेक्टर वहां के गांव के रहने वालों की खेती करने वाले किसानों की समस्याओं को चौपाल लगाकर सुना और किसानों की जमीनी और पंचायत में आवास योजना, ऋण माफी सहित सभी संबंधित अधिकारियों को समस्याओं को सुलझाने के लिए आदेशित किया गया। कलेक्टर आशीष सिंह ने किसानों के आ रहे बिजली बढ़े हुए बिल देखे। पूछा तो कलेक्टर साहब ने कहा कि ऐसी कोई समस्या मेरे सामने नहीं आई है, अगर आती है तो उसे ठीक कर दिया जाएगा। इतने में एक किसान ने कलेक्टर के सामने वहां कहा कि आप आ रहे हैं इसीलिए आज बिल नहीं बांटे, वरना इतने बड़े हुए बिजली के बिल दे दिए जाते हैं कि सभी अधिकारी अपनी मनमानी करते हैं, किसानों की बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते, ना ही सुनते। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। उज्जैन शहर में आज चला दो एवं चार पहिया वाहनों का चेकिंग अभियान। पुलिस अधीक्षक सत्येंद्र कुमार शुक्ला के नेतृत्व में उज्जैन शहर के बढ़ते अपराधों के ग्राफ को कम करने के लिए उज्जैन पुलिस द्वारा अपने अपने थाना क्षेत्रों में चेकिंग अभियान चला रहा है, जिसमें दो पहिया एवं चार पहिया वाहनों की चेकिंग की जा रही है। सभी वाहनों के साथ चालकों को भी चेक किया जा रहा है। महामृत्युंजय द्वार के समीप चेकिंग कर रहे सीएसपी रविंद्र वर्मा ने बताया कि कैफे एवं सेंटरों से निरंतर छापेमारी की जा रही है। आज चेकिंग अभियान भी चलाया जा रहा है, जिसमें दो पहिया वाहन चालक नवयुवकों को चेक किया जा रहा है। यह भी देखा जा रहा है उनके पास किस प्रकार का अवैध हथियार लाइसेंस है कि नहीं। वहां पर चार पहिया वाहनों की भी चेकिंग की जा रही है।